हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी लेके आए हैं खीर की। बहुत ही टेस्टी है, बिल्कुल अलग तरीके से बनेगी। ज़्यादा गर्मी में खाए जाने वाली रेसिपी है। अगर आपने 40 दिन तक इसको लगातार खा लिया तो बहुत ही एनर्जेटिक महसूस करोगे। ये मैंने जौ के ओट्स लिए हैं, जौ की तासीर बहुत ठंडी होती है, गर्मियों में खाए जाते हैं जो। इसको पहले इस तरह से मैंने धो लिया है, थोड़ा सा ये क्लाउडी पानी है, इसको मैं निकाल दूँगी। जिस कप से मैंने 2 कप ओट्स लिए हैं उसी कप से मैं इसमें 3 कप पानी ले रही हूँ। इसमें ये ओट्स डाल देंगे। बहुत ही जल्दी और फटाफट बनने वाली बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करना। ये जौ के ओट्स आसानी से मिल जाते हैं, चक्की पे भी मिल जाते हैं आपको, वहाँ पे रेट में भी कम पड़ेंगे। ऑनलाइन तो महंगे पड़ते हैं, पर चक्की से आपको सस्ते पड़ेंगे और अच्छे भी होते हैं, फ्रेश। इस तरह से इसको बंद करके मैं इसमें एक विसल लगा दूँगी। ये मैंने खसखस को भिगो दिया था 1 चम्मच। थोड़े से मखाने लेंगे, किशमिश भिगो दिया था। भिगोने के बाद किशमिश गर्म तासीर नहीं रहती है। बादाम ले लिए हैं 15 से 20, भिगो के छील के। मखाने को हम रोस्ट कर लेंगे और जो हमने खसखस और बादाम लिए हैं उसको हम पीस लेंगे दूध के साथ। मखाने को रोस्ट कर दे। मखाने भी बहुत ही एनर्जेटिक होते हैं, हड्डियाँ मजबूत करते हैं। इसको मैंने दूध के साथ पीस लिया है। पानी का यूज़ ना करें, दूध के साथ पीसे तो उसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मखाने को जब तक रोस्ट करना है जब तक वो क्रिस्पी ना हो जाए। मखाने बहुत ही हेल्दी होती हैं, हड्डियाँ मजबूत करते हैं, हाई फाइबर होते हैं, ज़रूर खाने चाहिए मखाने। रोस्ट करने के बाद इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो ये रोस्ट हो गए हैं, इनको हम साइड में रखते हैं जब तक ये एक विसल आने के बाद इसका प्रेशर खुलने के बाद ही आपने खोलना है। एक विसल में ये अच्छे से कुक हो जाते हैं। अच्छे से कुक हो गए हैं। अब इनको इस तरह से थोड़ा सा मिक्स करेंगे और ऊपर से इसमें दूध डालेंगे। आप चाहे तो पूरा इसको दूध के साथ भी पका सकते हैं बिना विसल लगाए, पर इस तरह बनाने से जल्दी बन जाती है और हेल्दी भी होता है, क्योंकि दूध के साथ जब हम इसको ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो दूध बहुत थिक हो जाएगा, वो भी हैवी हो जाता है पचाने में। तो इसमें जितना दूध आप डालना चाहते हैं उतना डाल सकते हैं। दूध आप पैकेट का ले सकते हैं या काऊ का ले सकते हैं। काऊ का बेस्ट ऑप्शन है। ये मैंने दूध के साथ पीस लिया, इसको भी इसमें ले लेते हैं। ये किशमिश भी इसमें मैंने धो के ले ली है। जो मखाने रोस्ट करके लिए थे वो भी इसमें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। मखाने के साथ भी इसको मैं डाल के 5 मिनट सिम गैस पे कवर करके इसको मैं पकाऊंगी।
विसिल नहीं लगानी है, बस कवर करके आपने 5 मिनट सिम गैस पे पकाना है। 5 मिनट के बाद खीर बिल्कुल रेडी हो गई है। बहुत ही टेस्टी बनती है, हेल्दी बनती है। ठंडा करने के बाद आप इसको सर्व कर सकते हैं। मीठे के लिए मैंने इसमें थोड़ी सी देसी खांड ली है, आप चाहो तो इसमें मिश्री भी, धागे वाली मिश्री ले सकते हैं पीस के। खांड भी ठंडी होती है और मिश्री भी ठंडी होती है, दोनों में से जो आपके पास है वो आप इसमें डाल सकते हैं। गुड़ गर्म होता है इसलिए मैं इसमें गुड़ का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी और 1 मिनट पकाऊंगी, उसके बाद गैस बंद कर दूँगी और ठंडा होने के बाद हम इसको सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें। बेल वाले आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। इसके अलावा और कौन सी रेसिपी आपको मेरे से चाहिए प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अच्छी हेल्दी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और अगली अच्छी बढ़िया सी रेसिपी में। जब तक के लिए बाय।